ओब स्याद्धि आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर नया प्रोजेक्ट है फुली स्टॉप और फरिष्टास्वरोप एक सकिन में फुली स्टॉप लगाना बाबा इसकी हमें बहुत प्रेहना देते रहे क्योंकि स्प्रिच्वलिटी का ये एक मुख्य बिंदू है कि हम व्यर्थ संकल्पों को जल्दी से जल्दी समाप कर लें एक सकिन में चलो नभी हो पर हमारे पास कुछ ऐसे पावरफुल सं संकल्प हों जानके जिनसे हम अपने और संकल्पों को पहले धीमा करें उनके इफेक्ट को खटम करें फिर उनको पूरी तरह समात कर दें कुछ नए अच्छे विचारों में आ जाएं इसके लिए योग की शक्ति तो चाहिए ही कंट्रोलिंग पावर तो चाहिए लेकिन ये जाद बाही ये मुखी है जिस व्यक्ति में विकार बहुत जादे हैं चाहिए सद्वेशी क्यों नहों उसके लिए फुली स्टोप लगाना ये तो एक कल्पना जैसी हो जाएगी लेकिन जिन लोगों ने अपने चित को स्यांत किया है जिनोंने अपने विकारों को जीता है जो अंतरमुखी होगे केवल स्वचिंतन करते हैं जिनोंने मान लिया है कि संगम यूग पर पर्चिंतन हमारा सब्जेक नहीं है चारों यूग कर लेंगे अब नहीं करना है अब भगवान मिला है उसका चिंतन करेंगे आत्मिक चिंतन करें स्वदर्शन चक्र का चिंतन करें वो इन से मुख्त हो जाते हैं तो पहली चीज यह कि हमारा मन इन सबसे एसे ही मुख्त रहे व्यार्थ से फिर जब मुख्त रहेगा तो हमारे अंदर शक्तियां रहेंगी क्योंकि व्यार्थ में ही सारी शक्तियां बहती हैं तो हम सहजी फुल स्टोप लगा सकेंगे अपने संकल्पों को श्यांत कर सकेंगे सभी समझ रहे होंगे पावर्फुल संकल्पों की शक्ति से व्यार्द संकल्पों को समाप्त करने की प्रेक्टिस डालनी है उसमें हमारे पास ड्रामा का ग्यान है साक्सी भाव का ग्यान है हमारे पास ग्यान के वह सारे पॉइंट्स हैं जिनको हम यूज करेंगे मालोग कोई हमारी ग्लानी करता है उल्टे कबेंट्स करता है हमें उसका संकल्प चलता है, चलता तो है लेकिन हम जल्दे से जल्दी उससे मुक्त हो जाएं ये हमें अब्भ्यास करने हैं ज्यान के बल को यूज करके तब हम फरिश्टे बन सकेंगे नहीं तो व्यर्थ में अगर हम रहेंगे तो प्योरिटी की पावर भी हमारे पाथ जमा नहीं होगी हम चाहे कितने भी पवित्र बन जाएं हमारे स्वप्न भी ठीक हो जाएं लेकिन व्यर्थ संकल्प हमारी सक्तियों को दास्ट करते रहेंगे इसलिए बहुत आवस्चक है कि हम बुरा देखना बुरा बोलना इस सद्वेस तेरा मेरा इस सब्चक्रवियों से मुक्त रहें तब हम फरिष्टे स्वरूप की ओर चलेंगे रोज अभ्यास किया करेंगे मैं आत्मा मस्तक के मद में हूँ और मैं निराकार हूँ निराकार इस्थिती का बहुत अच्छा अनुभव करें हूँ चार ओर मेरे प्रभामंडल है और मुझे में इतना तेज है शक्तियों की किरने इतनी पावर्फुल है कि उससे जैसे मेरा ये इस्थूल सरीर ही लोप हो गया और मैं आत्मा बैठी रह गई प्रकास के सरीर में तो ये अभ्यास करेंगे और मेरे अंग-अंग से शक्तियों की पवित्रता की केरने चार ओर फैल रही है आजकल तो विशेश जरूरत है हमे कि हम अपने फरिष्टे स्वरूप के द्वारा विश्व की सेवा करें एक विजन बनाये करें मैं फरिष्टा उपर हूँ आकास में और मैं इस्थिर हूँ हाथ उपर की आया है मैंने वर्दानी मुद्रा में हाथ से केरने निकल के नीचे जा रही है मस्तक से केरने निकल के नीचे जा रही है और लोग उपर की और मुझे देख रही है कि ये डिवाइन फरिष्टा कहां से आ गया और मेरा ते चार और वायु मंडल में बहुत ज़्यादा फैल गया है जैसे कोई दिव्य फरिष्टा ते जश्वी फरिष्टा आकास में प्रगठ हो गया हो और उसका ते चार और फैल रहा हो ये वीजन बनाया करें इसे बहुत अच्छे अनुभव होंगे अपना स्वरूप बढ़ता जाएगा बाकि डबल लाइट रहें बहुत हलके रहें और अभ्यास को बढ़ाते चलें तो हम फरिष्टे स्वरूप तक अवस ही पहुँच जाएगे ओब स्यादि